और जैसे कि आप सब जानते हैं, यह है Suhana का घर और यहाँ पर अभी सब सो रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं आगे की स्टोरी में क्या होता है।
हो, अरे भाई ये क्या, कब से दिन निकल गया है, लेकिन ये हर तरफ अंधेरा क्यों छाया हुआ है? अरे ये क्या, इतने घने काले बादल। अरे ऐसा लगता है बहुत ज्यादा बारिश होने वाली है। अरे लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है, अभी तो गर्मी की सीजन चालू है और गर्मी के सीजन में बारिश होने वाली है। ये बिन मौसम बारिश ने तो मेरे नाक में दम करके रख दिया है। अरे कहीं खेत की फसल ना खराब हो जाए। अरे राहुल जी, राहुल जी चलिए जल्दी से, हमें खेत में से गेहूं निकालने होंगे। मैं स्कूटी निकाल रहा हूँ, जल्दी से चलिए। अरे भाई इतनी सुबह सुबह अब काम से लगना होगा। चलो उससे पहले बारिश आ जाए, हमें खेत में से गेहूं निकालने होंगे, नहीं तो सारी फसल बर्बाद हो जाएंगी। चलिए श्याम जी, मैं तो रेडी हूँ।
हाँ, अरे इतना ज्यादा घना अंधेरा, ऐसा लगता है बहुत जोरों शोरों की बारिश होने वाली है। अरे चलो आज तो बहुत काम है, चलो दीदी को जल्दी से उठा देती हूँ। दीदी, पायल दीदी जल्दी से उठिए, कब से दिन निकल गया है। अरे हाँ सीता, मैं तो उठ गई हूँ। ऐसा लगता है आज बहुत बारिश आने वाली है। चलो हम जल्दी से लंच की तैयारी कर लेते हैं। तुम जल्दी से आलू सब्जी काट लो, हम जल्दी से चूल्हा जलाकर तहारी बना लेते हैं। अच्छा ठीक है दीदी, मैं सब्जियाँ कतर लेती हूँ। अरे लेकिन मुझे आज गुड्डू को नहलाना था, गुड्डू ने कितने दिनों से नहाया नहीं है। अरे अब मैं क्या करूँ? अरे वाह, वैसे भी आज Suhana सोफिया की स्कूल की छुट्टी है। चलो आज मैं Suhana से ही कह देती हूँ, वो गुड्डू को बहुत अच्छे से नहलाएंगी। Suhana बेटे, सोफिया बेटे, चलो जल्दी से उठ जाओ। गुड मॉर्निंग सीता मासी। लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है, आपने हमें इतनी सुबह सुबह क्यों उठाया है? आज तो स्कूल की छुट्टी है ना। अरे Suhana प्लीज, क्या तुम मेरी एक हेल्प कर सकती हो? तुम देख रही हो आसमान में कितने घने बादल हैं, ऐसा लगता है बारिश होने वाली है। बारिश होने से पहले हमें चूल्हा जलाकर लंच की तैयारी करनी होगी, इसीलिए Suhana प्लीज मेरी एक हेल्प कर दो, तुम आज गुड्डू को नहला दो। अरे सीता मासी क्यों नहीं, अभी गुड्डू को नहलाती हूँ। अरे thank you so much Suhana, तुम तो बहुत गुड गर्ल हो। अरे चलो अब जल्दी से मैं सब्जी तरकारी काटती हूँ, हमें तो लंच बनाना है। और यहाँ पर सीता पायल खाना बनाने की तैयारी में लग जाते हैं। अरे चलो गुड्डू, कब तक सोते पले रहोगे, कब से दिन निकल गया है। हम्म, अरे तुम्हारे पास कितनी गंदी स्मेल आ रही है, ऐसे लगता है तुमने दो दिन से नहाया नहीं है। चलो मेरे प्यारे से गुड्डू, आज मैं तुम्हें नहलाऊंगी।
नहीं नाना, नहीं नाना, Suhana दीदी नहीं नाना, भागो भागो, नहीं नाना, नहीं नाना।
अरे गुड्डू तुम कहाँ पर भागे जा रहे हो? अरे ये गुड्डू तो बहुत परेशान।
कर रहा है, मुझे जल्दी से इसे पकड़ना होगा। अरे सोफिया, क्या तुम मेरी थोड़ी सी हेल्प कर सकती हो? यहाँ पर जल्दी से टब, साबुन और बकेट में पानी लेकर आओ, जब तक मैं गुड्डू को पकड़ती हूँ। अरे गुड्डू कहाँ तक भाग कर जाओगे? मेरे हाथ में तो तुम आ ही जाओगे। अरे ये मम्मा ने भी ना सुबह सुबह काम पर लगा दिया। यह गुड्डू का बच्चा तो बहुत ज्यादा परेशान करता है। अब Suhana को और मुझे मिलकर इसे नहलाना होगा। चलो अब जल्दी से मैं बकेट में पानी लेकर आती हूँ। साबुन भी लाना है और टब भी लाना है। अरे ये सुबह सुबह काम मुझसे नहीं होता। चलो अब करना तो होगा ही।
नहीं नाना नहीं नाना Suhana दीदी, Suhana दीदी नहीं नाना, नहीं नाना, नहीं नाना, Suhana दीदी नहीं नाना।
अरे गुड्डू तुम तो पूरे घर में भाग रहे हो, लेकिन तुम मेरे हाथ से बच नहीं पाओगे, मैं तुम्हें पकड़ ही लूंगी। चलो अब जल्दी से गुड्डू को पकड़ लेती हूँ।
नहीं नाना, नहीं नाना, Suhana दीदी नहीं नाना।
अरे गुड्डू मेरी प्यारी सी भाई, मैं तुम्हें अच्छे से नहलाऊंगी, मैं तुम्हारे आंख में साबुन नहीं जाने दूंगी। चलो अब जल्दी से कपड़े उतार दो। अरे Suhana ये रही साबुन और ये रहा टब और कुछ। अरे सोफिया तुमने तो पानी लेकर ही नहीं आया है, जाओ हंडे में पानी लेकर आओ। अरे आज मुझे सुबह सुबह कितना काम करना पड़ रहा है। चलो अब पानी लेकर आती हूँ। अरे गुड्डू तुम्हारे कपड़ों में से तो कितनी गंदी स्मेल आ रही है। तुम कितने दिनों से नहाए नहीं हो, देखो तुम कितने गंदे दिख रहे हो। अब देखना मैं तुम्हें बहुत अच्छे से नहलाऊंगी, तुम पूरे चमकोगे।
Suhana दीदी नहीं नाना, नहीं नाना।
अरे गुड्डू डरो नहीं, कुछ नहीं होता है। और यहाँ पर सोफिया पानी लेकर आ जाती है। अरे ये हंडा कितना ज्यादा हेवी है, चलो जल्दी से इसे यहाँ पर रख देती हूँ। अरे वाह, चलो सोफिया ने तो पानी भी लेकर आ गया है। चलो अब जल्दी से गुड्डू के ऊपर पानी डालती हूँ। अरे सोफिया ये पानी गर्म तो है ना? अरे चलो अब गुड्डू को नहलाना स्टार्ट करती हूँ। और यहाँ पर Suhana गुड्डू को नहलाने लगती है।
वाह वाह, गरम गरम पानी, गरम गरम पानी, यिप्पी, मजे मजे। Suhana दीदी नहलाओ नहलाओ।
अरे हाँ गुड्डू, अब आ रहा है ना तुम्हें मजा। चलो अब जल्दी से तुम्हें साबुन लगाती हूँ। और यहाँ पर Suhana गुड्डू को साबुन लगाने लगती है। अलाम अलाम से लगाती हूँ। अरे गुड्डू तुम्हारे हैंड कितने गंदे हो गए हैं।
अरे वाह, फिश फिश, Suhana दीदी साबुन लगाओ लगाओ।
अरे हाँ गुड्डू, मैं तुम्हें अच्छी सी साबुन लगा रही हूँ और लगाती हूँ। ये लो ये लो। अरे वाह गुड्डू, तुम तो कितने चमक रहे हो। तुम्हें आज मैं बहुत अच्छे से नहलाऊंगी, देखना सीता मासी मेरी बहुत तारीफ करेंगी। अरे ये क्या, Suhana को तो हर काम आता है, पढ़ाई में भी एक्सपर्ट है और आज वो मेरे भाई गुड्डू को भी नहला रही है। Suhana को कितने सारे काम करने आते हैं और मुझे खुद को नहलाना नहीं आता है। मैं क्या गुड्डू को नहलाऊंगी? Suhana सही में बहुत इंटेलिजेंट है।
Suhana दीदी, Suhana दीदी साबुन आँख में Suhana दीदी आँख में साबुन साबुन चली गई चली गई।
अरे ये गुड्डू इतना क्यों रो रहा है? अरे Suhana बेटे जल्दी से गुड्डू के ऊपर पानी डालो, देखो उसकी आंख में साबुन चली गई है। अरे हाँ सीता मासी, आप फिक्र मत करो, मैं अभी पानी डालती हूँ। अरे वाह, चलो तुम्हारा नहाना तो हो गया।
ये ये ये।
अरे वाह गुड्डू, तुम तो कितने चमक रहे हो। चलो अब जल्दी से मैं तुम्हें कपड़े पहना देती हूँ। अरे कहाँ है तुम्हारी अलमीरा? चलो उधर से कपड़े लेकर आती हूँ। अरे वाह दीदी, हमारी तारी बनके तो रेडी है। अरे वाह, कितनी अच्छी खुशबू आ रही है। चलिए दीदी, अब मैं खाना निकाल लेती हूँ। और यहाँ पर Suhana गुड्डू को कपड़े पहनाने लगती है। दोस्तों, आपको स्टोरी पसंद आएगी तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.